Hello Economites, welcome back, welcome back to the day 2 of instant economics. So जैसे कि मैंने कल बताया था ऑन पब्लिक डिमांड, आप लोगों ने इतने कमेंट्स लिखे थे मेरे पुराने वीडियोस में कि सर प्लीज इंस्टेंट इकोनॉमिक्स वापस लेके आइए, और ये है आपके सामने इंस्टेंट इकोनॉमिक्स। सो जैसे कल हमने किया था, आज भी एक क्वेश्चन मैं लेके आया हूं। तो लेट्स सी द क्वेश्चन। ये है यूजीसी NTA NET का 2021 का क्वेश्चन। ये क्वेश्चन देखिए, the sampling distribution of mean based on the sample of 13 units. तो 13 यूनिट्स का हमें सैंपल दे रखा है, तो n जो है 13 आ गया, और, uh, shows a variance of 5 units. So sample का जो वेरिएंस है, sample variance, it is given to us as 5. If the population consists of 49 units, यानी कि कैपिटल N दे रखा है 49, estimate the variance of population, यानी कि हमें क्या निकालना है, पॉपुलेशन का वेरिएंस। अब यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इनको जल्दी से नोट करते हैं। पहली बात तो n जो है वो 13 से छोटा है। अब n जब 13 से, n जो है वो 13 है, तो n जो है that is less than 30, so this is basically implying कि हम यहाँ पे टी डिस्ट्रीब्यूशन डाल सकते हैं। दूसरी बात यह है कि n जो है कैपिटल N है कि 49 है, यानी कि पॉपुलेशन जो है वो फाइनाइट सीरीज का है। तो यहाँ पे अब हमें कौन सा फॉर्मूला डालना पड़ेगा, फाइनाइट पॉपुलेशन करेक्शन। तो ये है आपके सामने फॉर्मूला। अब देखिए सिंपल मेयरली इसमें फॉर्मूला में हम डाल देंगे और यह हमारा आंसर निकल जाएगा। सैंपल वेरिएंस दे रखा है 5, सैंपल वेरिएंस हमें, पॉपुलेशन वेरिएंस हमें निकालना है। सैंपल साइज यानी कि स्मॉल एन 13 दे रखा है और पॉपुलेशन, अ, साइज जो है वो है 49, 49 minus n that is 13 upon 49 minus 1। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे। सो 5 इंटू 13 इंटू 48, यहां से किया तो 48 आ गया, और नीचे 49 माइनस 13 ये आ जाएगा 36। अब इसको सिर्फ सिंप्लीफाई करना है, डिवाइड करके देख लेते हैं एक बार क्या आएगा। सो यस, ये आ जाएगा 86.67। तो ये है आपका क्वेश्चन का आंसर। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, लेकिन फॉर्मूला इतना आसानी से मिलता नहीं है। तो इसका क्वेश्चन का आंसर हो गया ऑप्शन सी। तो ऐसे ही क्वेश्चंस करने के लिए 2 से 3 मिनट के बीच में आप इस चैनल के साथ जरूर बने रहिए। और कल हम करने वाले हैं BHU research entrance test PhD का पेपर 2015 का। सो 2019 का पेपर मैंने ऑलरेडी किया है, अब 2015 की बारी है। सो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि बीएचयू के रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं। आशा करता हूं ये वाला वीडियो आपको अच्छा लगेगा। तो कल जुड़िएगा मेरे साथ यूट्यूब पे, कितने बजे? 3 बजे, और हम नई कुछ चीजें सीखेंगे। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। कल मिलते हैं 3 बजे। Thank you.